एपिसोड की शुरुआत होती है, हम देखते हैं उन्हीं लड़कियों को जिन्हें Touya ने बचाया था उस मॉन्स्टर से। यहाँ पे Touya आ जाता है और कहता है कि तुम्हारा काम कैसे चल रहा है। ये लड़कियाँ कहती है हाँ सब कुछ बढ़िया चल रहा है। और साथ ही साथ जो एडवेंचर इनके साथ थे उन्हें Touya ने यहाँ पे बॉडीगार्ड के तौर पर रखा था। Touya फिर यहाँ पे काफी सारी साइकिल बना लेता है और जिस ड्रेस शॉप वाले ने इसे पहली बार कपड़े दिए थे और उसे कपड़े खरीदे थे उसे ये साइकिल दे देता। अब वो साइकिल का बिजनेस करता है। साथ ही साथ Touya यहाँ पे एक लाइब्रेरी भी खोलता है जहाँ पे आके लोग एंजॉय करते हैं और बुक्स भी पढ़ते हैं। ये सब देख के एडवेंचरर का लड़का Touya से काफी ज्यादा खुश होता है और उसकी तारीफ करता है। Touya कहता है कि ऐसी कोई बात नहीं है। यहाँ पे ये फिर बताता है इसके जो ग्रैंडफादर थे वो भी नल मैजिक जानते थे, पर वो Touya जैसे स्मार्ट नहीं थे। पर इन दोनों से अभी से काफी ज्यादा जलन हो रही है, पर उसके बावजूद जो उसके ग्रैंडफादर थे वो सिर्फ ग्रेविटी मैजिक का यूज कर पाते थे, जो कि काफी ज्यादा यूजलेस था। वो मैजिक सिर्फ चीजों को भारी करने के अलावा कुछ नहीं करता था। तो Touya कहता है ऐसी कोई बात नहीं है, अगर तुम मैजिक ठीक से यूज करोगे तो वो काफी ज्यादा यूजफुल हो सकता है तुम्हारे। फिर हम देखते हैं Touya यहाँ पे यूमिना को लेकर गिल्ड में आ जाता है, जहाँ यूमिना कहती है वो भी एक रेड कार्ड होल्ड करना चाहती है ताकि कोई इसे ये ना कह सके कि ये टीम के लिए कमजोर हिस्सा है। फिर Touya और ये मिलके एक रेड क्रैब को पकड़ने का फैसला करते हैं जो कि काफी बड़ा मॉन्स्टर होता है। ये दोनों फिर गिल्ड के रिसेप्शनिस्ट के यहाँ पे जाते हैं, जहाँ पे ये Touya को पहचान लेती है और कहती है कि मेरा नाम प्राइम है और मैं आपके बुक स्टोर में बुक्स पढ़ने के लिए आती रहती हूँ। ये फिर बताती है द ऑर्डर ऑफ रोज अब खत्म हो चुकी है, उसका अगला वॉल्यूम अब तक आया नहीं है, तो वो चाहती है कि Touya उसके लिए अगला वॉल्यूम लाए। तो Touya इसकी बात मान लेता है। फिर हम देखते हैं यूमिना को जो कि Touya से बात करते हुए उस वॉल्यूम के बारे में बता रही होती है और उस मांगा के बारे में बता रही होती है जिसे इसने भी पढ़ रखा है, और साथ ही साथ ये इसे बताती है दरअसल ये बुक के ऑथर को जानती है। तो Touya पूछता आखिरकार वो है कौन, तो यहाँ पे यूमिना बताती है वो रेफरेंस इम्पीरियम किंगडम की फर्स्ट प्रिंसेस है और ये उसे काफी सालों से जानती है और उसने इसे बताया था कि वो इस बुक की ओनर है, यानी कि इसकी आर्थर। फिर हम देखते हैं ये दोनों मिलकर उस क्रैब के ऊपर हमला करने के लिए यहाँ पे आ जाते हैं। ये क्रैब काफी ताकतवर लग रहा होता है, पर ये दोनों भी हार नहीं मानते और जो Touya है वो अपनी पावर का यूज करके इसके पीछे आ जाता है और यहाँ पे ग्रेविटी मैजिक का यूज करता है, जिस वजह से ये क्रैब हिल नहीं पा रहा होता और इसकी यहीं पे डेथ हो जाती है। Touya का ये मूव देख के यूमिना काफी ज्यादा इंप्रेस हो जाती है और इस मिशन को कंप्लीट करने की वजह से यूमिना का जो ब्लू कार्ड है वो रेड में हो जाता है, जिस वजह से यूमिना काफी ज्यादा खुश होती है। Touya फिर प्राइम को बताता है वो कुछ बुक्स खरीदने के लिए जा रहा है, क्या प्राइम के पास कुछ ऐसे सजेशन है जो कि वो खरीद सकता है। तो प्राइम कहती है उसके पास सजेशन तो है पर Touya सचमुच उसके लिए खरीद लेगा। तो Touya कहता है कि चिंता मत करो, एक्सट्रीमेशन के बाद मेरे पास काफी सारे पैसे आ चुके हैं। तो सारी लड़कियां मिलकर इसे एक चिट बना के दे देती है। Touya फिर कहता है मुझे रेफरीज जाना है, यूमिना तुम यहाँ पे मेरे लिए वेट करना। फिर हम देखते हैं जो Touya है वो यहाँ पे रेफरीज की बुक स्टोर में आ जाता है और यहाँ पे रिसेप्शनिस्ट को वो चिट पकड़ा देता है। रिसेप्शनिस्ट कहती है कि आपकी चॉइस काफी अच्छी है और वो सारी बुक्स को यहाँ पे ले आती है। पर यहाँ पे एक लड़की काफी उदास होती है तो यह पूछता आखिरकार इस लड़की को क्या हुआ? ये लड़की फिर तोया की तरफ देखने लग जाती है। तो यहाँ पे रिसेप्शनिस्ट तोया को बताती है ये फाइनल वॉल्यूम और रोज मैजिकल को खरीदने के लिए आई है जिसे तोया ने खरीदा था, और जिस वॉल्यूम के तोया ने खरीदा वो आखिरी वॉल्यूम था इनके पास। ये लड़की फिर तोया को रिक्वेस्ट करने लग जाती है कि ये फाइनल वॉल्यूम उसे दे दे, पर तोया कहता है ये उसके कस्टमर से मंगवाई है, ये उसकी नहीं है। पर ये लड़की कहती है कि उसकी टाइटल की सोच काफी अच्छी है, तो वो चाहती है कि तोया उसकी बात को समझे और ये बुक उसे दे दे। पर तोया इसकी बात बिल्कुल नहीं सुनता। ये लड़की फिर कहती है अगर उसने रोजे के फाइनल वॉल्यूम इसे दे दी तो ये रोजे के हर एक वॉल्यूम में उसकी आर्थर के साइन लगवा देगी इसके लिए। पर ये कहता है कि मुझे तुम पे विश्वास नहीं है, आखिरकार तुम वो ऑटोग्राफ कहाँ से लाओगी? तो ये कहती है काफी आसान है क्योंकि रोजर रॉयल रेफरेंस की ओनर मैं ही हूँ। पर तोया को इसकी बातों का बिल्कुल विश्वास नहीं होता। तो ये कहती है ऐसा मैं क्या करूँ, तुम्हें मेरी बातों का विश्वास हो जाए। तो तोया कहता है तो इसका मतलब ये है कि तुम मुझे बताना चाहती हो कि तुम प्रिंसेस रेलिल हो। तो ये कहती है आखिरकार तुम्हें कैसे पता चला, इसके बारे में तो मेरे फादर को भी नहीं पता। तो तोया कहता है कि तो मैं तो सिर्फ मजाक कर रहा था, तुम सचमुच प्रिंसेस हो क्या? तो ये कहती है आखिरकार तुम मेरे साथ क्या करने वाला हो, क्या तुम मुझे ब्लैकमेल करोगी? ये कहता है मैं ऐसा इंसान नहीं हूँ, मुझे तो मेरी फियांसे ने बताया जिसका नाम यूमिना है और वो बेलफेस्ट किंगडम की प्रिंसेस है। ये कहती है कि यूमिना वो भी तुमसे एंगेज होगी, मुझे तुम पे बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा। ये कहती है तो यह कहता तो फिर दो मिनट रुको, मैं यूमिना को यहाँ पे लेके आता हूँ, तो वो तुम्हें सब कुछ एक्सप्लेन कर देगी। और यूमिना इसको सब कुछ बता देती है। तो या फिर उस बुक की कॉपी करता है और उसे वो बुक पकड़ा देता है और कहता है कि इसकी मैंने कॉपी बनाई है, ये तुम्हारे लिए कॉपी है, तो तुम्हें पैसा देने की कोई जरूरत नहीं है। फिर हम देखते हैं यहाँ पे सारी रिसेप्शनिस्ट आ जाती है जो कि एक एक बुक लेके पढ़ने लग जाते हैं। इन सबको काफी मजा आ रहा होता है इतना कुछ करने के लिए। ये सारी लड़कियां तोया का शुक्रिया करती है। तोया कहता है ऐसी कोई बात नहीं है। जिसके बाद तोया उस लड़के को देखता है और उसका शुक्रिया करता है उसके ग्रेविटी मैजिक सजेशन के लिए। अगर उसे कुछ चाहिए तो वो तोया से मांग सकता है। तो ये लड़का कहता है उसे ताकतवर बनना है ताकि वो किसी खास इंसान को प्रोटेक्ट कर सके। और हमें पता चलता है ये एक लड़की को पसंद करता है जिसे तोया ने रेस्क्यू किया था। तो तोया इसकी बात को समझ आता है। तोया फिर इसे एक सोल्जर से मिलाता है और कहता है इस लड़के को मुझे ताकतवर बनाना है ताकि लोगों की रक्षा कर सके। और जो सोल्जर है वो इसकी बात मान लेता है। ये फिर चले जाता है ट्रेनिंग के लिए। यहाँ पे लिंजी भी होती है तो वो तोया से पूछते हैं आखिरकार वो यहाँ पे किस लिए आया है। तो तोया बताता है वो यहाँ पे एक लड़के को लाया जिसे ताकतवर बनना था। तो यहाँ पे ये कहती है उसे शावर पे जाना है, क्या उसे तोया ले जाएगा? तो तोया कहता है ठीक है। जिसके बाद हम देखते हैं लिंजी यहाँ पे नहाती है। वही तोया अपनी दोस्त से पूछता आखिरकार उसका बिजनेस कैसा चल रहा है। तो उसकी दोस्त उसे बताती है जो हॉट स्प्रिंग है वो काफी अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर रहा है इनके होटल के लिए। और ये लोग सोच रहे हैं कि हॉट स्प्रिंग को ही अपना मेन बिजनेस बना देंगे। उतने में हम देखते हैं यहाँ पे वो कपड़े की दुकान का ओनर भी आ जाता है जिसे तो ये साइकिल सप्लाई करता है। ये फिर बताता है तोया ने जो डिजाइन सजेस्ट किए थे उसके जो कपड़े हैं वो अब तैयार हो चुके हैं। तो तोया कहता है कि ऐसी बात है तो फिर ठीक है। ये फिर यहाँ पे एलजे को उसे ट्राई करने के लिए कहता है। एलजे इसमें काफी खूबसूरत दिख रही होती है पर वो मान नहीं रही होती है। तो तोया कहता है तुम काफी खूबसूरत दिख रही हो, तुम्हें इस चीज को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। ये कहती है कि ठीक है। एलजे फिर इस प्रेजेंट के लिए तोया का शुक्रिया करती है। तोया कहता है ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसे गिफ्ट तो मैं तुम्हें देती रहूंगा। फिर हमें अगले दिन दिखाया जाता है जहां तोया यहाँ पे यूमिना के साथ चाय पी रहा होता है। उतने में यहाँ पे लिंजी आती है और कहती है तुम्हें ये पढ़ना चाहिए। तो तोया कहता है ये क्या है? तो ये बताती है ये फर्स्ट वॉल्यूम है जो कि अभी अभी सेल के लिए निकला है।
इसमें लग रहा है तुम्हारी कहानी लिखी हुई है। तो या फिर जब उस बुक को पढ़ता है तो वो देखता है यहाँ पे तोया की इमेज बनी हुई होती है और हमें पता चलता है यहाँ पे जो फर्स्ट प्रिंसेस थी उसने तोया को अपनी कहानी में मेन कैरेक्टर तो बना दिया है, पर वो कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा लालची है। तो या फिर सोचता आखिरकार मैं इस लड़की का क्या करूँ, और यहाँ से जो कहानी वो तो भी कंटिन्यू जाती है। मुझे पता है ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट है तो इस कहानी को हम जल्दी जल्दी रैप अप कर रहे हैं ताकि हम अगली भी कहानी ले सके। ये तो मैं आज थोड़ा आलसी हो गया था, इसी वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाया, तो उसके लिए मुझे माफ़ करना। और आखिरी वीडियो तो एडिट हो चुकी है, बस वो वॉइस देना बाकी है गाइस, उसके लिए वेट कीजिए। और आखिर में क्या ही कहूँ, thanks for watching guys, next video में मिलते हैं। और जुलाई में काफ़ी सारे एनिमीज आने वाले हैं तो उसके लिए वेट कीजिए, और मैं वो हर हफ्ते लाने वाला हूँ, मतलब अगले तीन महीने तक काफ़ी सारे एनिमीज आने वाले हैं। और इस महीने तो आपने सोची नहीं होगी उतनी सारी मैं एनिमीज लाने वाला हूँ। आखिर में क्या ही कहूँगा इस thanks for watching, और ऐसे सपोर्ट बनाए रखिए चैनल पर। और आखिर में बस यही है, thanks for watching इस नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।